Hello everyone, welcome to Real Job Connection. जैसा कि आपको पता है, इस चैनल पे आपको Job से रिलेटिव पर डे एक दो तीन वीडियो देखने को मिलती हैं, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो चलिए जान लेते हैं इस Job के बारे में क्या है, क्या इसकी सैलरी है और पात्रता क्या है, आपको डॉक्यूमेंट किसे जमा करना है और बात कर बैक कैसे करनी है और लोकेशन कहाँ पे है। तो देखिए, जो हेल्पर के लिए सैलरी रखी गई है वो पचानवे सौ रुपये इन हैंड में है। अगर आप ओवर टाइम करना चाहते हो तो ओवर टाइम के लिए सत्तर रुपये पर घंटे के हिसाब से आपको दिया जाएगा। क्वालिफिकेशन इसमें क्या है, टेंथ पास, आपको आधार कार्ड लेके जाना है, मार्कशीट लेके जानी है और वैक्सीनेशन कार्ड आपको ज़रूर वैक्सीन लगी होनी चाहिए, उसका आपको कार्ड ज़रूर लेके जाना है और आपको फ़ोटो लेके जानी है। फ़ोटो कितनी लेके जानी है, तीन से चार फ़ोटो लेके आपको ऑफिस में जानी है इंटरव्यू के लिए। ओके, अब उसके बाद में जो ये कंपनी है वो स्विगी कंपनी में Job आपको दी जाएगी और इसके लिए जो पात्रता रखी गई है उसमें क्या है कि helper job vacancy 2022, private limited factory helper, job helper, job मतलब private limited factory helper job है। हेल्पर में आपको काम करना होगा और हेल्पर के लिए ही आपकी ये vacancy है। तो Job location कहाँ पे आपको जाना है, Job location इसमें है, Job location जो है आपकी गुड़गांव, जमालपुर रोड, झुंड सराय, हरियाणा, जमालपुर रोड और टीसीआई कोल्ड चैन झुंड सराय। फिर उसके बाद में पटौदी रोड, ये आपको याद रखना है, sector ninety seven Gurgaon Haryana, pin code इसका हो सकता है बारह पचास इक्यावन। और आपको मोबाइल नंबर नीचे शो शो हो रहा है, ये zero eight nine three zero seven two two five nine eight, इसको आपको नोट करके रखना है। और इसको जब आप कॉल लगाएंगे तो हो सकता है आपकी कॉल ना उठाएं, तो आपको व्हाट्सएप पे अपना रिज्यूम वगैरह सेंड ज़रूर कर देना है। उसके बाद में नेक्स्ट क्या है इसमें, हाँ अब जो आपको मतलब अभी आपको बताया था पटौदी रोड सेक्टर सत्तानवे गुड़गांव हरियाणा, ये एड्रेस आपको नोट कर लेना है, कहीं आप भूल ना जाओ। अगर आप भूलने के लिए अगर आप भूल जाते हो तो ऐसा कीजिए, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए जब भी, और चैनल का नाम भी याद कर लीजिए, Real Job Connection, इस पर आकर आप दोबारा देख सकते हैं। और जब भी जाएं कॉल करके ज़रूर जाएं, zero eight nine three zero seven two two five nine eight. और आपको मैप लोकेशन डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, यहाँ से आप मैप लोकेशन ट्रेस करके वहाँ पे पहुँच सकते हो। एक सेकेंड दूसरा नंबर है, ये कंटेक्ट नंबर है पांडे जी का, seven three zero three six zero five nine five one. इसको भी आपको अपनी डायरी में या मोबाइल में सेव कर लेना है पांडे जी नाम से। चाहें तो आप इनको रिज्यूम भेज सकते हैं और इनसे बात भी कर सकते हैं। बिना बात किए हुए कृपया ना जाएं। और आपको क्या-क्या लेके जाना है मैंने पहले ही बता दिया। आधार कार्ड, अगर पैन कार्ड है तो पैन कार्ड, मार्कशीट और वैक्सीनेशन कार्ड ज़रूर होना चाहिए। और जब भी आप ऑफिस में प्रवेश करते हैं तो ड्रेसिंग कोड का खासकर ध्यान रखिए। ड्रेस कोड क्या होना चाहिए आपका, formal candidates pant and shirt, मतलब पैंट शर्ट शूज़ पहनकर इंटरव्यू में आएँ, कोई भी जीन्स टी शर्ट और चप्पल पहनकर ना आए। ये चीज़ ध्यान रखना है क्योंकि, अ, और सब क्वालिफिकेशन देखकर आप सिलेक्ट हो सकते हो, लेकिन अगर आप टी शर्ट भी पहन के चले गए तो हो सकता है वो आपको ना लें, कंपनी से बाहर कर दें। और एक बात ध्यान रखना है, कंपनी वाले या फिर जो भी एचआर होते हैं आपका इंटरव्यू लेते हैं, अगर वो आपसे बोलें कि आज आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता है, मैं आपको कल कॉल करूंगा, तो आप समझ लीजिए कल कॉल नहीं आएगी। आप दूसरी vacancy के लिए ही, अ, दूसरी vacancy के लिए आप तैयार रहें। तो दूसरी vacancy आपको कहाँ मिलेगी, दूसरी vacancy इस चैनल पे आपको मिलेगी। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये job पसंद नहीं आई है तो मुझे बताइए आप किस तरीके की job चाहते हो, मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से एक वीडियो बना के इस पर डाल दूंगा और आप उसको देख सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे, अ, नेक्स्ट किसी वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।